दिल्ली में कांग्रेस के कद्दावर नेता रहे योगानंद शास्त्री, इन्होंने अब एनसीपी ज्वाइन कर लिया। हमारे साथ योगानंद शास्त्री हैं, उनसे बात करते हैं, समझते हैं कि क्या ऐसा कारण रहा कि एनसीपी ज्वाइन की। G twenty three G twenty three जिन नेताओं की बात करते हैं उनमें से योगानंद शास्त्री एक हैं। सर, आपने एनसीपी ज्वाइन कर ली, एक पहली बार, सबसे पहली बात मैं आपसे कहना चाहूँगा कि बहुत बहुत बधाई एक नई पारी के लिए।
धन्यवाद।
दूसरा सर, मैं ये समझना चाहूँगा कि क्या कारण रहा कि आपने कांग्रेस पार्टी छोड़कर, क्योंकि बहुत लंबे समय से आप कांग्रेस के साथ जुड़े रहे, मैं तस्वीरें भी देख पा रहा हूँ, सोनिया गांधी जी के साथ आपकी तस्वीरें, शीला गांधी, शीला दीक्षित के साथ आपके, आपकी तस्वीरें, क्या कारण रहा कि आपको कांग्रेस छोड़ना?
देखिए, हम भारतीय संस्कृति को मानने वाले हैं और उसी के अनुरूप जीवन यापन किया है। वेदों में कहा है कि व्यक्ति को सौ वर्ष तक जीने के लिए कर्म करते रहना चाहिए। तो कर्म करने के लिए हम यहाँ आए हैं। वहाँ इस समय शिथिलता है। मैं किसी की बुराई नहीं करता, लेकिन जो होना चाहिए वो नहीं है।
क्या नहीं है, क्या लगता है आपको कि ऐसा नहीं है कि आपको कांग्रेस छोड़कर एनसीपी में आने पड़ा? और कांग्रेस की अगर बात करें तो बहुत पुरानी पार्टी है, साथ साथ एनसीपी तो कांग्रेस ही निकली है।
देखिए, बहुत पुरानी पार्टी है, आपकी बात को मैं मानता हूँ और मैं भी यही समझता हूँ, और देश को आज़ादी दिलाने वाली पार्टी है, लेकिन वो मान्यताएं अब बदल गई हैं। इस समय जो कांग्रेस है वो गांधीवादी कांग्रेस नहीं है, ये दुर्भाग्य की बात है। और इसीलिए बहुत मंथन के बाद मैंने ये फैसला लिया है।
क्या लगता है आपको, क्या लीडरशिप नहीं है कांग्रेस पार्टी के पास, कोई सोच नहीं बची? क्योंकि हमने देखा चौदह के बाद से तो कुछ भी ऐसा बड़ा चीज़ होता वो दिख नहीं रहा। राहुल गांधी आते हैं, फिर सोनिया गांधी आती है, आज भी एक अध्यक्ष नहीं है कांग्रेस पार्टी के पास।
देखिए, अध्यक्ष नहीं है ये बात मानता हूँ, लेकिन अध्यक्ष नहीं होने से कोई कमी वहाँ नहीं है। इस समय सोनिया जी सारा संभाल रही हैं, बड़ी योग्य महिला हैं, लेकिन समस्या ये है कि नीचे जिन लोगों को चुना गया है वो कोई भला करने वाले नहीं हैं। मेहनत कर रही हैं <coughs> प्रियंका जी भी उत्तर प्रदेश में, राहुल भी अपने आप में जो जिस तरह से करनी चाहिए कर रहे हैं, लेकिन नीचे कुछ नहीं है। मैं आपको एक घटना सुनाता हूँ पुराने समय की। तक्षशिला में एक बार विद्रोह हो गया। अशोक वहाँ पहुँचे, सम्राट अशोक, सम्राट नहीं थे उस समय, कुमार थे, बिंदुसार सम्राट थे। कुमार को कुछ क्षेत्र दे दिया जाता था शासन के लिए, तो वो विदिशा और सांची वगैरह में कुमार थे।
सर, मैं आपसे ये समझना चाहता हूँ कि नीचे ऐसे कौन वो लोग हैं जिनकी आप बात कर रहे हैं कि उनसे नहीं हो पा रहा है? मैंने इससे पहले देखा था, दिल्ली की अगर बात करें, पीसी चाको भी जो है दिल्ली संभाल रहे थे, उन्होंने छोड़ के एनसीपी ज्वाइन की, आप भी एनसीपी की तरफ जा रहे हैं। कौन ऐसे लोग हैं नीचे लेवल के जो इस पार्टी को आगे नहीं बढ़ने, आगे बढ़ते हुए देखना दिखाना नहीं चाहते?
देखिए, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, सब लोग इस बात को जानते हैं कौन क्या है। एक ही बात आप देख लीजिए, पंजाब में क्या हुआ है, वो पार्टी के भलाई के लिए नहीं है, उसके दूरगामी दुष्परिणाम होंगे। ऐसे ही अनेक प्रांतों में यही स्थिति है।
क्या आप नवजोत सिंह
हाँ, वहाँ, वहाँ के नेता बहुत अधिक परिश्रम कर रहे हैं, करें, लेकिन उसका सुपरिणाम नहीं निकले तो कोई फ़ायदा नहीं है,
आप नवजोत सिंह सिद्धू की बात कर रहे हैं कि उनको अध्यक्ष बनाया गया, क्या उसके दुष्परिणाम निकलेंगे आप मानते हैं?
अच्छा परिणाम नहीं निकलेगा।
नहीं निकलेगा। दूसरा, हमने जम्मू कश्मीर में भी ऐसे देखा, कई लोगों ने इस्तीफा दिया कांग्रेस पार्टी के, आप उस पर आप क्या कहेंगे, क्या मानते हैं,
देखिए, जब तक पार्टी लीडरशिप मंथन नहीं करेगी, आत्मचिंतन नहीं करेगी, आत्मावलोकन नहीं करेगी, तब तक पार्टी का भला नहीं होगा।
किस तरह के आपने आत्मचिंतन, क्या आप उनको सजेस्ट करेंगे, क्योंकि आप तो आप हिस्सा नहीं है, क्या सजेशन आप देना चाहेंगे?
सबको बैठ कर के सोचना चाहिए कि क्या हो रहा है और क्या होना चाहिए, और जब तक इस बात पर नहीं आएगी पार्टी, तब तक पार्टी का भला होने वाला नहीं है।
एनसीपी में आप अपना फ्यूचर किस तरह से देखते हैं?
एनसीपी में बहुत अच्छा रहेगा, हम सब सीटों पर अपने लोगों को लड़ाएंगे, लेकिन यदि समान विचारधारा वाले लोग हमारे से गठबंधन करना चाहेंगे तो उनके लिए दरवाज़ा बंद नहीं होगा।
एक सवाल मैं ये आपसे समझ, समझना चाहता हूँ, क्या आप मानते हैं कि कांग्रेस का कोई फ्यूचर नहीं बचा है कि इसलिए आप यहाँ पर आए?
नहीं, ये तो वो जाने, <laughs> वहाँ का नेतृत्व जाने।
मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि आप बहुत लंबे समय से रहे हैं सर, दिल्ली की राजनीति में आपका एक बहुत महत्वपूर्ण रोल रहा है कांग्रेस पार्टी की। अगर हम बात करें, मैंने जैसे बताया कि शीला दीक्षित के साथ हम देख सकते हैं आप, आप, आपने बड़ी इंपॉर्टेंट पोजीशंस जो है होल्ड की है सरकार के अंदर। क्या आप मानते हैं कि कांग्रेस पार्टी का, खासकर दिल्ली की अगर हम बात करें, आपकी बात करें, तो दिल्ली में आप कोई फ्यूचर नहीं बचा है?
दिल्ली में तो आप देख रहे हैं जैसा चल रहा है, कोई अच्छी स्थिति नहीं है, मैं कह सकता हूँ। यदि दिल्ली को आगे बढ़ाना है तो बहुत सोचना पड़ेगा, और दिल्ली में अच्छी स्थिति नहीं होने का मतलब यह है, इसका असर जाता है पूरे हिंदुस्तान में। यहाँ आप लोग नाक कान सब कुछ हैं मीडिया वाले, वो वही प्रसारित करते हैं जो देखते हैं, और उस स्थिति को आप खुद समझ रहे हैं, मुझे बहुत कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
2024 आने वाला है, आप पहले उससे पहले उत्तर प्रदेश के भी चुनाव है, वहाँ पे भी कांग्रेस एक तरफ हम देख रहे हैं प्रियंका गांधी संघर्ष जरूर कर रही हैं, लेकिन आप मानते हैं कि कांग्रेस एक पोजीशन में होगी कि सरकार बना पाए?
देखिए, वहाँ का विश्लेषण करने के लिए बहुत सारी स्थितियाँ हैं। इस समय वहाँ मुख्यमंत्री हैं योगी जी, लेकिन योगी जी ने कुछ जातियों को निराश कर दिया है।
यदि वो सब इकट्ठी हो गई तो उनका आना मुश्किल होगा।
राष्ट्रीय लेवल पर कांग्रेस पार्टी को आप कहाँ देखते हैं?
राष्ट्रीय लेवल पर राष्ट्रीय पार्टी तो है।
पार्टी तो है, मैं कह रहा हूँ चुनाव भी आने वाले हैं सर, न यूपी के चुनाव के बाद आगे भी चुनाव आएंगे। आगे नेशनल लेवल पर आप क्या देखते हैं कि कांग्रेस पार्टी क्या आगे मजबूत होने की स्थिति में है, अगर आज की हम बात करें तो?
नहीं, कांग्रेस मजबूत स्थिति में आ सकती है यदि आत्मावलोकन, आत्मचिंतन करे तो। अभी वो नहीं कर रही है।
क्या गांधियों से छुटकारा पाना जरूरी है कांग्रेस पार्टियों, कांग्रेस पार्टी को?
नहीं, ऐसा नहीं है। हो सकता है गांधी से छुटकारा पाते पाते विखंडन हो जाए, मैं ये सजेस्ट नहीं करूँगा। लेकिन गांधियों को भी ये चाहिए कि सबको साथ लेकर चलें और कोई बात कोई कहता है तो उस पर विचार हो। हमारी संस्कृति में ये कहा गया है, जीवन तो में शत्रु गणा सदैव ये साम प्रसादात पर। हे भगवान, मेरे शत्रु भी सौ साल जिए।
एक आखिरी प्रश्न मैं आपसे लूंगा, क्या गांधी के बिना कांग्रेस पार्टी को इमेजिन किया जा सकता है?
ये सवाल आप उन्हीं से पूछिए।
आप, मैं आपकी बात राय जानना चाह रहा हूँ।
नहीं, ये सोचने की बात है और पूरी कांग्रेस को सोचने।